हेलो ट्रेडर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा मार्केट Analysis Video. देखते हैं ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त यहाँ पे Nifty as well as bank nifty में हम कहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं और उसके पीछे उसका लॉजिक क्या होगा। वीडियो शुरू करने से पहले डिस्कस करेंगे कल हमने आपके साथ यहाँ पे क्या प्लानिंग की थी और मार्केट ने यहाँ पे किस तरह रिएक्ट किया है। तो कल हमने यहाँ पे देखा था समवेयर लाइक निफ्टी हो, bank nifty हो या फिर निफ्टी हो, तीनों में यहाँ पे फ्लैग एंड पोल के अलग अलग टाइप के पैटर्न बने थे एंड फ्लैग एंड पोल के हिसाब से मार्केट यहाँ पे अपर साइड जा सकता है। तो पॉजिटिव सेंटीमेंट हमारे लिए यहाँ पे एक पॉजिटिव ट्रेड ढूंढना हमारे लिए प्रायोरिटी थी। सेलिंग के लिए हमने कुछ लेवल्स निकाले थे लेकिन उसकी ज़रूरत पड़ी नहीं। काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमें यहाँ पे देखने मिला। इवन जो हमने यहाँ पे देखा था कि फिन निफ्टी में एक जीरो टू रोटेट बन सकता है, वो भी अर्ली मॉर्निंग बनने का चांसेस है। तो मेरा बस यही व्यू था कि थर्टी रुपीज़ का यहाँ पे एटलीस्ट सिक्सटी रुपीज़ मतलब डबल हो सकता है, क्योंकि वहाँ पे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का लेवल था। उसको अगर ब्रेकआउट करेगा तो डेफिनेटली और मोमेंटम आ सकता है, लेकिन एटलीस्ट वहाँ तक तो जाने की पॉसिबिलिटी थी। तो मैंने आपको बोला थर्टी रुपीज़ ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास का आपको प्रीमियम ढूंढना है, जो कि था रफली twenty three thousand zero fifty का। ये थर्टी रुपीज़ का इसने हाई आज टू हंड्रेड कुछ मारा है, लेकिन ठीक है, इतना मैं नहीं सोच रहा हूँ कि कोई इसको एंड तक होल्ड करे, टॉप तक होल्ड करे। At least thirty two sixty seventy ninety, ये जो मॉर्निंग का फर्स्ट मोमेंटम जो आपको देखने मिला वहाँ तक भी अगर किसी ने इसको होल्ड किया रहेगा that is still more than sufficient. ठीक है, अब चलिए बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे हम क्या देखने मिल सकता है मार्केट में और किस तरह उसका प्लानिंग की जा सकती है। देखिए, अब मार्केट ने एक था कि बॉटम से यहाँ पे रफली आप बोलो एक बाइंग मोमेंटम चालू किया, राइट, थोड़ा रिट्रेसमेंट किया, अगेन एक बाइंग मोमेंटम किया, थोड़ा वापस रिट्रेसमेंट किया। आप लोगों को यही है कि मार्केट इसी तरह से ऊपर चला जाएगा। तो हमेशा यहाँ पे सेंटिमेंट के साथ मार्केट हमेशा खेलता है, लोगों की साइकोलॉजी के साथ हमेशा मार्केट खेलता है। अब यहाँ पे क्या हुआ था कि एक बाइंग मोमेंटम आई काफ़ी अच्छी, नेक्स्ट दिन थोड़ा रिट्रेसमेंट हुआ, राइट, अगेन काफ़ी अच्छी बाइंग मोमेंटम आई। अब मार्केट ने हमें क्लोजिंग के आसपास ही रिट्रेसमेंट दे चुका है। तो लोगों का अब यही है कि मार्केट यहीं से फिर से एक साइड अपर साइड मोमेंटम दिखाएगा, क्योंकि लोगों का अब साइकोलॉजी इसी तरह से बिल्डअप हो चुका है कि मार्केट पॉजिटिव सेंटीमेंट में आ चुका है, मार्केट नीचे आएगा तो बाय कर लेना, मार्केट ऊपर चला जाएगा। तो यही सेंटीमेंट के साथ मार्केट कल बायर्स को ट्रैप कर सकता है, बायर्स इन द सेंस जो कॉल बाय की तरफ जाएंगे उनको ट्रैप कर सकता है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर कल मार्केट देखिए ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड पॉइंट्स का यहाँ पे एक राउंड फिगर से फॉल हुआ है, तो डेफिनेटली यहाँ पे कुछ सेलर्स ने एंट्री कर ली होगी जिन्होंने टॉप से सेलिंग की है, या फिर कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी आई, what ever is the reason. अब मार्केट इसी जोन के आसपास है जहां से हमें एक सपोर्ट मार्केट में देखने मिला था। तो लोगों का यही सॉरी सिनेरियो बनेगा कि मार्केट अब यहाँ से एक बाउंस लेते हुए रीटेस्ट करते हुए यहाँ पे ब्रेकआउट दिखा सकता है, विच इज प्राइस एक्शन के हिसाब से कंप्लीटली ट्रू। ठीक है, तो कल मार्केट खुले कहाँ पे वो इंपॉर्टेंट है। कल अगर मार्केट इस जोन के आसपास मतलब बिलो फिफ्टी वन थाउजेंड अगर इस जोन के आसपास कहीं पे भी खुलता है, उस केस में हमें थोड़ा यहाँ पे सेलिंग के हिसाब से मार्केट को देखना पड़ेगा। द रीजन इज कि यहाँ पे खुलेगा तो सब लोग यहाँ पे बाइंग का ही सोचेंगे, लेकिन वही जब लोग सब लोग कॉल के हिसाब से बाइंग करेंगे तो मार्केट उनका स्टॉप लॉस हंट करने के लिए नीचे आ, आ सकता है, मे बी फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड या फिर थोड़ा और नीचे आ जाए और फिर उसके बाद एक actual market upper side momentum करते हुए हमें दिखाई दे। तो टेक्निकली प्राइस के हिसाब से तो मार्केट इसी तरह बढ़ रहा है, बट इंट्राडे के हिसाब से वहाँ पे स्टॉप लॉस हंटिंग पहले हुआ और उसके बाद आपको मोमेंटम देखने मिला। अगर एक काफ़ी अच्छा गैप अप खुलता है या फिर मार्केट डायरेक्टली रफली फिफ्टी थाउजेंड नाइन फिफ्टी 50,950 के जोन के आसपास आपको मिलता है। उस केस में एक ब्रेकआउट के हिसाब से मार्केट को देख सकते हैं। 100 टू 120 पॉइंट्स का मिनिमम वहाँ पे हम अपर साइड मूव उस केस में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और अगर ट्रेंड चल गया, मार्केट अच्छा खासा मोमेंटम कर लिया तो 51,300 तक भी ये बढ़ सकता है। इसके पीछे का फर्स्ट मैं आपको रीजन दिखाता हूँ क्यों ऐसा हम बेसिकली एक्सपेक्ट करें कि अगर मार्केट जाएगा तो वहाँ तक जा सकता है। तो पहले आपको दो चीज़ समझनी, एक तो है यहाँ पे गैप जो कि मार्केट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी है, और सेकंड यहाँ पे जो टॉप से एक ट्रेंड लाइन बनती हुई आ रही है उसका रिजेक्शन भी समवेयर लाइक उसी जोन के आसपास आ रहा है। तो कल मार्केट एकदम ऑलमोस्ट फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर या फिर fifty thousand ninety nine fifty sorry nine fifty के आसपास खुलता है या फिर खुलते ही वहाँ पे उस जोन के आसपास ट्रेड करने लगता है, तो उस केस में ब्रेकआउट आ सकता है, मार्केट ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है और उस केस में हमें मार्केट 51,300 तक भी जाते दिखेगा। ठीक है, तो ये काफ़ी इजी रहेगा मार्केट के लिए, लेकिन उसके लिए मार्केट को एक तो बड़ा गैप अप खुलना पड़ेगा या फिर आप देख सकते हो फर्स्ट कैंडल खुलने के बाद ही यहाँ पे मार्केट बड़े बड़े ग्रीन कैंडल बनाना शुरू कर दे, वन मिनट के टाइम फ्रेम पे, थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पे, जो भी आप यहाँ पे प्रेफर करो। उसके बाद एक रिट्रेसमेंट के बाद आप वहाँ पे फिर से बाइंग में जुड़ सकते हो। अब देखिए सेकंड यहाँ पे ये है कि मार्केट में सेलिंग कब करना चाहिए। देखिए सेलिंग डायरेक्टली नहीं जाती क्योंकि जब मार्केट का सेंटीमेंट पॉजिटिव होता है तब डायरेक्टली नेगेटिव ट्रेड जो फर्स्ट आता है उसमें कभी भी उसके ऊपर भरोसा नहीं रखना होता है। नॉर्मली वो एक ट्रैप हो सकता है या फिर एक रिट्रेसमेंट होगी जिसका चलने का चांसेस काफ़ी कम होता है। तो यहाँ पे अगर कल मार्केट को डाउन साइड आना ही है तो फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड के नीचे मार्केट गिरना चाहिए, एक प्राइस दिखाना चाहिए, फिर अब जब कंटिन्यू करने जाएगा तब उस केस में हम सेलिंग के लिए जुड़ सकते हैं। फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड हमारे यहाँ पे टारगेट रह सकता है। उसके नीचे देखिए फिफ्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड का भी टारगेट है, लेकिन एक्सट्रीम बेरिशनेस हम अभी फिलहाल तो नहीं रखेंगे क्योंकि एक दिन अगर सेलिंग का बनेगा तो नेक्स्ट दिन उस हिसाब से प्लानिंग की जा सकती है। डायरेक्टली फर्स्ट सेलिंग में काफ़ी तगड़ा सेलिंग आएगा ये सोचना थोड़ा यहाँ पे गलत रहेगा। तो बाइंग bank nifty में काफ़ी ईजी है, इस जोन के आसपास कहीं भी खुलता है या फिर गैप अप खुलता है उस केस में यहाँ पे बाइंग मोमेंटम कंटिन्यू हो सकता है। मिनिमम आपको 100 टू 120 पॉइंट्स का तो मोमेंटम मिलना चाहिए। सेकेंडली अगर ट्रेंड चलता है तो 51,300 तक भी जा सकता है, जिसमें आपका मार्केट का गैप फिल भी हो जाएगा, साथ ही साथ ये जो ट्रेंड लाइन बन रही है मार्केट इसका भी यहाँ पे रिस्पेक्ट कर लेगा। ठीक है, अगर मार्केट इस जोन के आसपास कहीं खुलता है, मतलब लेट से 900 के नीचे, 900 से लेके 700 800, ये पूरा 200 पॉइंट का जो रेंज है इस जोन में कहीं पे भी खुलेगा, लोग यहाँ पे कॉल बाय करने जा सकते हैं, लेकिन आपको मे बी मार्केट यहाँ पे फॉल करते हुए देख सकता है। उस केस में थोड़ा मॉर्निंग में आप प्रेफर कीजिए, जो लोग मॉर्निंग मोमेंटम कैप्चर करने का ट्राई करते हैं वो पुट की तरफ अगर आपको कोई अच्छा सेटअप मिलता है विद गुड रिस्क रिवॉर्ड तो वहां पे वो लोग प्रेफर कर सकते हैं। और तीसरा, अगर आपको एक्चुअल में रिट्रेसमेंट के लिए ट्रेड करना है तो let the market break below fifty thousand seven hundred, एक मे बी रिट्रेसमेंट आ जाए, उसके बाद जब मार्केट वापस डाउन साइड क्रॉस करना शुरू कर दे तब वहां पे आप सेलिंग के हिसाब से देख सकते हो फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड आपका यहाँ पे डाउन साइड टारगेट रहेगा। अब बात करते हैं थोड़ी आप निफ्टी की। देखिए कल बेसिकली bank nifty का एक्सपायरी है, तो जो मोमेंटम नॉर्मली आता है वहां पे अगर बड़ा गैप अप डाउन खुलेगा तो मार्केट दोनों तरफ के लोगों को निकालने का ट्राई करेगा, लेकिन अगर फ्लैट खुलता है तो वन साइड मोमेंटम भी हमें देखने मिलता है। ठीक है, ये नॉर्मली एक्सपायरीज के बारे में होता है। अब देखिए सेकंड यहाँ पे निफ्टी, निफ्टी में हमने कुछ देखा था कि एक बड़ा यहाँ पे डाउन साइड से पैटर्न है और साथ ही साथ यहाँ पे ट्रायंगल बना है, राइट। तो प्रेफर कौन सा करना है, हमने यहाँ पे देखा था कि यहाँ पे भी फ्लैग एंड पोल है, तो अगर मार्केट अपर साइड निकलता है तो डेफिनेटली बाइंग मोमेंटम आएगा। तो सिक्स हंड्रेड के ऊपर बेसिकली हमें यहाँ पे प्लानिंग करनी थी बाइंग के हिसाब से, मार्केट ने खुला रिटेस्ट सिक्स हंड्रेड का लेने के बाद काफी अच्छी यहाँ पे बाइंग मोमेंटम निफ्टी में देखने मिला। और एनालिसिस काफ़ी ईजी था कि मार्केट इतना साइडवेज जा चुका है तो यही सेम चीज़ मार्केट कंटिन्यू नहीं करेगा, कहीं ना कहीं मोमेंटम दिखाएगा, जिसके कारण निफ्टी फिन निफ्टी भी यहाँ पे मोमेंटम दिखा सकते हैं, जो कि उन्होंने एक्सट्रीमली काफ़ी अच्छे से दिखाया एज कंपेयर टू निफ्टी। ठीक है, तो वो चीज़ होती है मार्केट में, कभी कभी निफ्टी ज़्यादा मोमेंटम करेगा, bank nifty थोड़ा कम मोमेंटम करेगा, तो उसके अलावा कभी कभी निफ्टी ज़्यादा मोमेंटम नहीं करेगा, bank nifty ज़्यादा मोमेंटम करेगा, तो एक दूसरे का आउट परफॉर्म करते रहते हैं डिपेंडिंग मार्केट में सेक्टर में किस तरह रोटेशन आ रहा है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे निफ्टी में ये वाला जोन जो है कंप्लीटली साइडवेज बन चुका है, यहाँ पे मार्केट खुद को सस्टेन करने की, होल्ड करने का ट्राई कर रहा है। यहाँ पे बाइंग मोमेंटम आई थी, रेंज किया, मार्केट ने नेक्स्ट मोमेंटम दिया, वापस मार्केट ऊपर गया है, सेम रेंज फॉलो कर रहा है। अब लोगों का यही है कि मार्केट इस तरह से मोमेंटम करते ऊपर चला जाएगा। तो अगेन I am saying, जैसे bank nifty में लोगों का यहाँ पे positive sentiment bank Nifty market ने कर दिया है, वही सेम आपका निफ्टी में भी लोगों का रहेगा, राइट, कि बाबा मार्केट यहाँ पे कुछ ना हो, थोड़ा रिट्रेसमेंट करेगा, टाइम पास करेगा, लेकिन अपर साइड मोमेंटम कर रहा है, जाएगा तो डेफिनेटली प्लानिंग की जा सकती है। लेकिन अगर मार्केट इस जोन के आसपास कहीं पे भी खुलता है तो निफ्टी में भी यहाँ पे थोड़ा हम मॉर्निंग में सेलिंग का प्लान कर सकते हैं, लेकिन एक बड़ा गैप अप खुल जाए, जैसे यहाँ पे खुला तो और मार्केट कंटिन्यूसली ग्रीन कैंडल बनाना शुरू कर दे, या फिर दूसरा ऑलमोस्ट हाई के आसपास खुलना चाहिए और कंटिन्यूसली अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनाता है, फिर रिट्रेसमेंट के बाद हम यहाँ पे बाइंग की तरफ मार्केट में जा सकते हैं। तो जो का जो कुछ आपका bank nifty में प्लान है एग्जैक्टली सेम आपका निफ्टी में प्लान रहेगा, लेकिन स्ट्रेंथ का जो पार्ट है फिलहाल हमें निफ्टी में कम दिख रहा है, क्योंकि निफ्टी ऑलरेडी काफी अच्छे रिकवर कर चुका है, वेराज bank nifty अभी भी इसने गैप फिलअप नहीं किया। देखिए निफ्टी ने आज यहाँ पे गैप फिलअप कर दिया है, वेराज bank nifty अभी भी यहाँ पे गैप फिलअप बाकी है, रफली मेरे ख्याल से 300 350 पॉइंट्स बाकी है। तो वो मोमेंटम के लिए bank nifty अगर कल भी आउट परफॉर्म करने का ट्राई करता है और एक्सपायरी है तो प्रीमियम काफी अच्छे से बढ़ सकते हैं। तो सेम सिनेरियो है, बस आपको वेट करना है। अगर सेम एग्जैक्ट सिनेरियो दिखता है, लेवल्स क्रॉस होते हैं और आपका सेटअप वहाँ पे मैच होता है, डेफिनेटली हम वहाँ पे उसके बेसिस पे व्यू रख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you so much for watching.